हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हो आप लोग? आज हम पढ़ेंगे क्लास थर्ड संस्कृत का तृतीय पाठ, जिसका नाम है वर्षाकालः। अब वर्षा काल का समय तो सबको ही अच्छा लगता है बच्चों, बहुत मज़ा आता है, बारिश में भीगने का भी बहुत ही मज़ा आता है। तो इसी में हम आगे पढ़ेंगे। आकाशे मेघः गर्जति। आकाश में मेघः मीन्स क्या होता है? बादल। गर्जति मीन्स गरजते हैं। हम बच्चों सबको ही पता होगा कि वर्षा काल में आकाश में बादल गरजते हैं, तब बारिश होती है। तो ऐसे ही इस पाठ में भी दिया गया है, आकाशे मेघः गर्जति, आकाश में बादल गरजते हैं। वृष्टि भवति, वृष्टि मीन्स होता है बारिश, वर्षा, भवति मीन्स होता है होती है। एकः शशकः आर्द्रः भवति। एकः मीन्स एक, शशकः मीन्स खरगोश, आर्द्रः मीन्स गीला, भवति मीन्स होता है। अब बारिश हो रही है और एक खरगोश बाहर घूम रहा होगा तो बच्चों वो बारिश से गीला हो जाता है। अब वृष्टि न विरमति, वर्षा रुकती ही नहीं है, नहीं रुकती है तो क्या होता है? शशकः चिंतयति, तो खरगोश क्या हो जाता है? चिंता में आ जाता है। अब बच्चों जब खरगोश को चिंता होने लगती है तो वो इधर उधर देखता है। अब इधर उधर देखने के बाद अब वो सोचता है अब मैं क्या करूं, तो शशकः अरबी पत्रम त्रोटयति। तो शशक जो होता है, खरगोश जो होता है, अरबी का पत्ता तोड़ता है। अरबी का पत्ता का मतलब देखा है बच्चों सबने, अरबी का पत्ता बहुत ही चौड़ा होता है, उसके नीचे हम छाता, उसको हम छाता बना के उसका प्रयोग कर सकते हैं। शशकः कथयति, शशक खरगोश कहता है, आहा एतत् मम छत्रम, यह मेरा छाता है। छत्रम मीन्स छाता, यह मेरा छाता है। सा पत्र छत्रम नीत्वा गृहं गच्छति। सः मीन्स वह, वह किसके लिए आया है बच्चों? शशकः के लिए, खरगोश के लिए। खरगोश पत्र छत्रम मतलब पत्ते का छाता, नीत्वा मीन्स होता है लेकर, गृहम घर को, गच्छति मीन्स जाता है। तो बच्चों कैसा लगा आपको यह पाठ? वर्षा का आया ना बहुत मजा।